हाय दोस्तों, तो हम इस वीडियो में BODY LANGUAGE के बारे में कुछ PsychologyFacts जानेंगे। तो वीडियो पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
अगर सामने वाला व्यक्ति आपसे बात करते समय अगर लगातार हाथ या पैर इधर-उधर हिला रहा है तो इसका मतलब वो आदमी या तो कंफ्यूज है या फिर आपसे बात करने में असहज महसूस कर रहे हैं।
अत्यधिक सोचने से व्यक्ति का मानसिक रूप से टूट जाने का खतरा रहता है। दोस्तों, जब आप किसी के साथ बातें कर रहे हों तो बार-बार उनके नाम का इस्तेमाल करें। ये लोगों को ऐसा महसूस कराता है कि उनका आपके साथ व्यक्तिगत संबंध है। ये बात जान लीजिए कि जो लोग झूठे होते हैं वो सबको झूठा ही समझते हैं और जो चीटर होते हैं वो सबको चीटर ही समझते हैं। रात को सोने से ठीक पहले आप जिस व्यक्ति को याद करते हो वो या तो आपके खुशी का कारण है या फिर वो आपके दुख का कारण है। जो लोग ज़्यादा शर्माते हैं वो कम शर्माने या फिर नहीं शर्माने वाले लोग से ज़्यादा उदार और भरोसेमंद होते हैं। वो व्यक्ति जो अनफनी, मज़ेदार नहीं है, चुटकुला पर पर भी हंसता है, इसका मतलब वह अंदर ही अंदर बहुत अकेला है। आपके शरीर का लंबाई आपके पिता द्वारा निर्धारित किया जाता है और आपका बुद्धिमत्ता, भावनात्मक शक्ति और शरीर का आकार आपकी मां द्वारा निर्धारित किया जाता है। किसी नए जगह या फिर खुला जगह पर टहलने से आपके दिमाग को नए आइडिया सोचने में बहुत ज़्यादा मदद करता है।